सबसे पहले रसी शोटा माई बाप को बहुत बहुत नमस्कार और बहुत खुशी की बात हो रही है कि काफी ताइम से अवेटिंग हमारा ये खुब्सूरत सा कारेकम एजन्दगी गले लगा ले सबसे पहले तो रसी माई बाप सभी शोटाओं को और दर्शकों को मेरी बहुत बहुत नमस्कार और बहुत दिनों से इंतजार में रहे वो प्रोग्राम जो खुब्सूरत प्रोग्राम है एजन्दगी गले लगा ले अल्टिमेटली माई एफम पर आ रहा है पहली डिसंबर से तो मुझे दिली बहुत खुशी है और मैं उमीद करता हूँ कि उपरवाला यह प्रोग्राम सक्सेस्फूल करें और मेरे दर्शक जो है और जो सुनने बाले हैं वो भी इसको पसंद करें यही भगवान से प्राथना करूंगा मैं कुमार भाई का बहुत बहुत आभारी हूँ कि उन्होंने स्टूडियो री फ्यूल में यह कारेकम प्रोडूस किया है और आपको बहुत अच्छा लगेगा क्यों बिल्कुल मज़े की बात यह है कि सुरेज जी एक लेजिनरी आर्टिस्ट है आप सब जानते हैं पदमश्री से नवाजे हुए हैं और सुरेज जी का जो टेक्ट्चेर आफ्वाइस है वह हीलिंग टेक्स्यर है हिलि इंग मतलब के जब लगब हम बात करें 24 गंटे फिर साथ दिन फिर तीज दिन तो एक दिन जरूर ऐसा आता है जिस दिन हमें फील होता है थोड़ा लो फील करते हैं सब चीजे सेम है बट उस दिन अगर आपको यह सा फील हो तो सुरेज जी का कोई भी गाना सुन लिजे मैं आपको चैलेंज करता कि you will feel healing out of that और यह ऐसा नहीं है यह मेरा मैं बच्पन से एक गाना सुनता हुआ रहा हूं सुरेज जी का वो था तुम से मिलके ऐसा लगा तुम से मिलके आप सोचे उस वक बच्पन के इमोशन से लेकर जवानी जवानी के इमोशन से अभी तक एक maturity वाली जो एज है उस तक इमोशन बहुत बरकरार है और वो उसका जो उसकी जो खुश्बू है वास तक सेम ऐसी है तो ऐसे जो गाने सुरेज जी ने गाएं अपनी आवाज में वो एक हील करते हैं प्रोग्राम की थीम भी यह है आई जिंदगी के ले लगा ले ले इफ यू फील सम टाइम इतनी भा अतुछ है अपने परिवार के साथ एक घंटा निकाले सिर्फ एक गंटा आठ से नौ भस अपने परिवार के साथ एक गाड़ी उठाए यह बचों के साथ अपनी वाइफ के साथ यह माता Прिता के साथ जैसा भी आपको समस्टेबल लगे आप बस एक जॉयराइड में निकल जाएगे अब आप सुनना शुरू कीजी इस प्रोग्राम को जब सुरेश जी की आवाज आपके कानों में आएगी तो यू फील ब्लेस्ट आपको एक रिलक्स फील होगा जब आप गाड़ी चला रहे होगे न तो आपको ऐसा सांस लेके आप एक रिलक्स फील करोगे इस आव आपको हील भी करेगा एक एंथूसेजम देगा आने वाले कल के लिए आने वाले कल से कल को डील करने के लिए तो बेसिक प्रोग्राम का थीम सब कुछ सुरेश जी की वाइस है सुरेश जी की वाइस आप मैडिसन भी समझ सकते हैं आप हीलिंग भी समझ सकते हैं आप एक ऐस सा शहद समझ सकते हैं जो अगर आपके कानों में घुला तो आपकी रगों में प्यार और महबद बनके जरूर दोड़ेगा दुसता हूं सर इसके अलाबा क्योंकि हे शो है सुरेज सर की गाने तो सुनने मिलेंगी क्या सुरेज सर ने जो लाइफ में एक्सपी जिन्स किया गाने रिकॉर्ड करने की क्या वो experience भी वो share करेंगे audience के साथ में अगर कुछ share करेंगे बढ़ी मीठी और सची सची बाते हैं सुरेज जी की अब जब आप सुरेज जी के आवाज सुनते हैं तो उसमें सबसे ज़्यादा एक texture होता है वो बहुत इमानदारी का होता है ऐसी इमानदारी होती है कि जब एक वर्ड बोलते हैं तो दूसरा दूसरे से तीसरा आप कोशिश ये करेंगे ये चलती रहे ये बातचीश चलती रहे तो सुरेज जी के जितने भी experiences है अपनी लाइफ के हमारे खटे मीटे सारे किसे हैं जो मेरे करियर में या जिन्दगी में गाने के वसीले से जो घटे हैं वो मैं सबको सुनाओंगा जो बहुत अच्छा और कुमार भाई तो वेल रेड और क्या कहते हैं सारी मालूमात उन्होंने मेरे बारे में इतनी रखी हैं जो मैं भूल गया था वो भी याद करवाई उन्होंने अच्छा लग रहा है दोस्तों एक बहुत अच्छी सीज बताओ आपने जब इक कॉर्शन मुचा आपको इतना बताता हूँ दोस्तों इस शो में एक कागज भी हमने लिखा रही है इस इस आल अनस्क्रिप्टेड जब सुरेज जी मेरे सामने तुम में उन्ये होता है तो में उन्हें साधर प्रके नमस्कार करके अंधर बैड़ जाता हूं मुम दौनों इक र कोडी रूमyrम में होते हैbase एक एक गिलास पानिगा लेते हैं और बात परना शुरू करते हैं और मुझे इस पैनला रही हूँ ये उसका क्या अंसर देंगे, he is not prepared, कि मैं क्या question पूंच रहू हूँ, मैं प्रपेर नहीं हूँ क्या अंसर देंगे, so it is straight from the heart. कोई, actually उसी में मज़ा है, कि आप सोच के फिर बहुत उसको, क्या मतना ना, मलाई लगा के, शहद लगा के बोलेंगे, एक स्टेंपोर जब आता है, तो धार करके जो भी सही बात होती हो निकलती है, वो अच्छी हो, कुरूड हो, मगर सही बात कहने का मज़ा आता है, जो बिन लिखा हुआ, बिना सोचा हुआ, करते हैं, तो बहुत अच्छा लगता है, एक भी सवाल, एक भी कोशिन, इस पूरे शो के अंदर, स्कृप्टे नहीं है, इस आल नौन स्कृप्टेट, जलिए, तो दे थिंक्स, पहला सबसे सची चीज, मेरा ये मानना है, देखो दोस्ट जब आप इस शो को सुनेंगे, तो मैं अभी बहुत ज़दा रिवील नहीं करना चाहता, मैं चाहता हूँ आप लोग खुद सुने, आप जितने लोग हैं, आप अपनी फैमिली के साथ संडे को जाएं, इमांदारी से बेहंताया काम करें, Monday to Friday, Saturday आप बेहंताया काम करें, सि उस प्रोग्राम में, वो गाने सुने, obviously वो गानों का भी एक थीम है, अब जैसे वो आपन इंटेंसिव केर में चले जाते हैं, तो पहले कौन सी मेडिसिन देते हैं, फिर कौन सी मेडिसिन देते हैं, तो इस इस कॉल्ड इंटे का इंटेंसिव केर, आपका एक घंटे का इं स्थिथी सब सेम रहती है, बस आपका सोचने का तरीका बदल जाता है, उस चीज को डील करने का तरीका बदल जाता है, चीज सब कुछ सेम है, आप ही उसको बदलते हैं, आप ही उसको सोचते हैं, और आप ही उसको करते हैं, सिर्फ और सिर्फ समय का फरक होता है, मेरा मानना य है कि जब आप कोई भी कठिनाई में होंगे ऐसा है नहीं कि कोई भी कठनाई में नहीं है everybody ये बहुत बड़ा basic है life का कि आप अगर जी रहे हैं तो कोई ने कोई कठनाई भी होगी कोई ने कोई अच्छा ही भी होगी ये वोई स्रोथ है ये वोई कि एक ऐसा पवित्र सोथ है कि आप इनके गाने इनके आवाज और इन सब चीजों को इस पूरी intensive care में रहेंगे तो ये फील बैटर आप blessed समझेंगे अपने आपको yes we are something आपको एक energy विलेगी सुरेज जी का एक word इतनी energy देता है कि अगर संदे को आपने वो energy ली तो साथ दिन चली अब साथ दिन के बाद आपको उसके आदत हो चाहिए अब आदत हो जाएगी तो आप next Sunday को चाहिए so this is the feel of this show and I am thankful to my FM Abhishek, Siddhar, Sablog है कि उन लोगों को उनका message आया, उनका phone आया आपके creative head का कहना है madam का कहना कहना कहते है sir यह जो सुरेज जी का यह 10 minute का conversation है अब इसको कहीं से काटने का money नहीं कर रहा इसको edit कैसे करूँ problem यह है कि सीमा तो है यह गंटे की सीमा है आठ गाने भी बजाने है अब इसको काटूं कैसे मेरा मन नहीं कर रहा कि मैं कहीं से काटूं या कुछ करूं तो I said कि सीमा और वो है आप ऐसा करिए जो गाना सुरेज जी का है सबसकर यह जिंदकी गले लगा लें तो उससे related सुरेज जी ने बोला पांच यह चैनल तो उन्होंने दिल पे पत्थर रखे ना उसको यहां से थोड़ा काटा यहां से थोड़ा काटा फिर बाद में काते ह तो एसे पहला एपिसोड में तुमसे मिलके वह एक ऐसा आइकोनिक सॉंग है मेरे खाल से कोई ऐसा इंसान नहीं होगा जिसने यह नहीं सुना होगा तुमसे मिलके ऐसा लगा तुमसे मिलके अच्छा मैंने अपनी लाइफ के जितने भी कपल्स देखे हैं या तो उन्होंने इस सॉंग के उपर अपनी जो अपनी मैरी जोइन लोग की तो इसके उपर डांस किया या वो कोई लॉंग ट्रिप पे गए तो उन लोगों ने गाना सुनके इस गाने को एंजोए किया न्यूली मैरेट कपल हनीमून पे गए तो यह गाना सुनके एक दूसरी की तो इस सॉंग इस एड फ्यूल आफ लाइफ अपने अंदर वो जोश वो एनरजी सुरेज जी के द्वारा गाय हुए सॉंग से ले सकते हैं दोस्तों हो सकता है कि सुरेज जी ने जब वो गाना गया देखिए वो गाना है नबबे के द शक्का असी के द शक्का उस वक्त आप कितने साल के थे आज कितने साल के बड़ा छेंज आया होगा कई सारी चीज़ें जो आप समाघ गये हूं कई सारी चीज़ें जो भी भी समजनी बाकी है जो समझ गए हूंगे और उससे डील कर रहे है तो उसमें भी यह गाने help करेंगे और जो समझ नहीं आ रही है उसकी energy को regain करने के लिए गाने आपको बड़े काम करेंगे So it is a complete dose, complete healing process of one hour I request you कि एक बार just इस जर्नी पर जाएए Monday to Friday आप जैसे पहले काम कर रहे थे न और उसके अगले इस show को सुनने के बाद जो काम करेंगे उसमें बहुत फर्रक हों का दोस्तों आपके अंदर एक शालीनता आजाएगी एक aggression खतम हो जाएगा एक आपको approach change होना शुरू हो जाएगा आपके काम का कि आप जिस भी चीज को आप डील कर रहे थे किस एक ही चीज को हम अलग अलग तरीके से डील कर सकते हैं बट आप एक अच्छे से डील कर पाएगे क्योंकि आप चित और मन से शान्त हैं आप 8-9 अपनी फैमिली के साथ रही है देखे फैमिली सबसे बड़ा support होता है लाइफ का सबसे बड़ा फैमिली से बड़ा कोई नहीं है फैमिली इस ओनली दी आपका अच्छे पुरे समय में फैमिली साथ है अब एक तो आपकी फैमिली साथ है और सुरेज जी की वाइस है तो कितनी बड़ी कॉक्टेल है 20 ml और आपकी फैमिली आदा ग्लास तो दिस इस सम्धिंग एक बहुत प्यारा शेहद है आपके क्वेशन में उसका जवाब दिए आपने यस जवाब दिया आपने यस काश ये पता चलता recording के time पे कि ये हीट होने वाला है मगर वो पता नहीं कहाँ कहाँ चला जाता है मालूम नहीं और जिसकी तरफ भहत ज़्यादा ध्यान नहीं दिया जाता है संगीत कार के तरफ से या गायक की तरफ से वो इतना हीट होता है कि आदमी सोच भी नहीं सकता है मतलब ऐसा समझ दीजिए कि आपका हर प्रोगर्म उस गाने की सिवाए कंप्लीट नहीं होता तो यह तो किसी की हाथ में नहीं होता है उस गाने की कुंडली अच्छी होनी चाहिए मैं इसको बहुत मानता हूँ कि वो गाना किस समय पे बना कब रिकॉर्ड हुआ किस फिल्म में आया और कैसे पिक्चराइज हुआ उसकी कुंडली बन जाती है एक और आपको मालूम है अगर भविष्य को आप मानते हैं तो हमारे इंडस्ती में सबसे द्यादा भविष्य का काम चलता है जिसका समय अच्छा हो जिसकी कुंडली अच्छी हो गाना कहिए इससे फिल्म कहिए तो वो ना चाहते हो अभी चलेगा तो यह किसी के हाथ में नहीं होता अपना काम मेहनत से करना चाहिए अपनी फुल एनरजी उसमें लगानी चाहिए तो भगवान तो सक्सेस देही रेता है तो यह गाना किस तरह से मिला आपको इसके रिकॉर्डिंग का लुग हो इसके आपको कैसे पिछ के आगए इसको कुछ शेयर करना चाहिए जोगों की बहुत जिक्यासा है कि किस तरह गाना पूरी तरह से निर्मान हुए बना है मज़ा कतम है कॉंसे गाने की बात करते है जिन्दगी यह मैं की रिकॉर्ड कर रहा था मेरा एक गाना फिल्म फेमस में फेमस तार्दे में तो मैं रियर्सल कर रहा था माइक पे इतने में देखा मैंने उत्तम सिंग जी और केर्सी लाड जी और उनके पीछे एक चोट इसी मूर्थी सफेद कूर्था और सफेद शर्ट और लूंगी सफेद पस्म लगाया हुआ तो अंदर आए तो उत्तम जी ने कहा कि सुरेश ये मिस्रिय राजा जी हैं साउथ के बहुत बड़े मुजिक डारेक्टर हैं और मुझे कोई ऐसी दिखावा नहीं या कुछ भी नहीं मुझे मालूम ही नहीं था कि क्योंकि मैंने मदरास की तरफ की गानों को कभी सुना नहीं था और उसके वज़े से ये मेरी क्या बतनसीबी थी कि मैंने उनको मिलने के पहले उनको जाना नहीं था मगर वो इतना बड़ा मुझिक डिरेक्टर और इद्धम सिंपल आये मैंने उनको नमस्कार किया रिस्पेक्ट दी तो और नहीं कहा कि इनके तीन गाने गाने तुमने फिल्म बन रही है और एक अहफ़े में गाने रिकॉर्ड होने हैं तो तुम पर्सों रिहसल के लिए आ जाओ जब मैंने पूरा उनका रंग धंग देखा काम करने का हार्मोनियम ऐसे बच्ती थी उनके हाथ में ऐसे पानी बह रहा है फिर उनके बारे में मैंने पढ़ा तो मालूम चल गया कि उन्होंने थाउजंट्स अफ साउथ की फिल्में की हुई है और बहुत ही बड़े मुजिक डारिक्टर नहीं तो उत्तम जी ने कहा कि कोई भी लाइन है वो ज्यादा से जादा दो बार तुमको बताएंगे वो तो तुम्हारा पिक अप जो है वो बहुत अच्छा रखना और ध्यान देना तो उपर वाले का अशिरवाद थोड़ा सा सर्गा मुगारा लिक लेता हूं तो बहुत अच् हुश हो गए वो उसके बाद दो तीन फिल्मों में उनके लिए मैंने गाया तो यह जिन्दगी गले लगाले एक उपर वाले के आशिरवाद से बहुत ही फिनॉमिनल गाना रिकॉर्ड हुआ था और देखिए उस वक कहा मालूम था यह गाना मुझे वो गाना पिक्चर क्या रिलीज होने के बाद बोल भी नहीं मुझे बोल भी मालूम याद नहीं थे तरी फर्माईशे आने लग गए उस गाने की और जब मैंने गाया तो वो ही गाना दो दो बार गाना पड़ता है मुझे आज भी स्टेज पर तो इसको कहते है पॉपला रिदी वो तो ना राजा साब को मालूम था ना मुझे मालूम था तो यह उसकी कुंडली अच्छी थी लोगों ने पसंद किया सबसे ज्यादा बोल और किस सिचुवेशन पर रिकॉर्ड हुआ पिक्चराइज हुआ है इसका भी ज्यादा महत्व होता है उसमें इंपॉर्डंस तो वही होती है तब ही जाके दो लोगों के दिल में लग जात है इसमें एक चीज और है सर देखे यह असी नबबे के दर्शक की बाते उस तरहीं पे इतने रिसोर्स नहीं थे सिर्फ रेडियो एक रिसोर्स था और यह मूवी एक रिसोर्स था मेरी थेटर आप में आप जाएंगे तो मूवी देखने के लिए गाना वाइरल होना आज की यह एवेलेबल नहीं था हां जैसे टीवी पे बार बार दिखाया जाता है तो यह हमारे उस वक्त है जिन्दगी के टाइम पे वो सब अवेलेबिलीटी नहीं थी अब तो एक गाना चेचे मेने पहले से बजाते हैं तो वैसे ही वाइरल हो जाएगे आप सिर देखे क्वालि मैंने अब जब आप सुनेंगे प्रोग्राम तो संगीत के भगवान आएवे हैं सुरेज जी ने उन्हें ऐसे ही प्रेजन किया है जब सुरेज जी ने फर्स्टाइम उन्हे देखा तो वो सफेद कुर्टा दोती भष्म लगाएवे तो सुरेज जी को तो यह लगए भगव चल रहा है दूसरा कौन सा इंस्रूमेंट आने वाला है वो किस जगेप है और सुरेज जी किस लह में गा रहे है आप सोचो कितना बड़ा अमरित है वो मन्थन था पूरा और मन्थन होने के पाद जो अमरित निकला वो गाना निकला इसलिए वो हीट हुआ उस नहीं पर हमा आपको या तो महां मिलेगा या यह उस गाने में और राजासाब जैसाब मेरे हिसाब से पूरी इंडस्टी में नहीं है आज भी गुन को अगर अगर ना पा जाए तो ऐसा म्यूजिक डिरेक्टर इलाय राजासाब है या मेरे दादू है रगिन दजैन जी ऐसा म्यूजिक इंडस्टी को नसीब नहीं होगा तो एज जिल्दगे गले लगा लेगी हम ने भी तेरे हरेक गम को गले से लगाया है है ना एज जिंदगे अब आपने बड़ा अच्छा ये अब आप लिख लीजी प्रेस कुंफेंस नेक्स जो होगी नो टेलिविजन के लिए और सुरेज जी आएंगे नेक्स जो प्रेस कुंफेंस होगी ना अभी ये बस नेक्स मेरा यह है कि सुरेज जी के साथ मैं एक शो करता हूँ वो टेलिविजन पर ठीक है पॉड़कास्ट होगा उसका बढ़िये मैं आज डिसकस करके आप अगए एक चीज है ना एक चीज है ना भया कि हर वक्त आप टीवी के सामने तो होते नहीं है गाडियों में आते जाते कितना रेडियो सुना जाता है सारी दुनिया में मैं उपर वाले के आशिरवाद से सारी दुनिया में जाता हूँ शोस के लिए कभी गाड़ी में हम लोग हमारे साथ हमको लेने आने जाने वाले तो ह उसमें सब गाने बचते रहते हैं। उसमें से जबहीं कभी हमारा भी गाना आ जाता है। तो हमको खुशी हो जाती है। अच्छा अमेरिकन लोग हम को यहाद रहते हैं। तो यह बुद्धा माझब है। They are blessed that they are listening to the voice of Mr Sureshwarika. तीवी फिर भी मैं दो नंबर पर रखता हूं कि क्यों रेडियो आपको आते जाते रेडियो सुनने को मिलता है। तीवी तो आपको देखना पड़ेगा और देखने जाओगे तो गाड़ी कैसे चलाओगे या चल भी कैसे पाओगे। चित्र देखोगे नहीं तुसका मज़ा नहीं आएगा। इसे अच्छा है ना रेडियो कान पर पून मधूर गागीद घोलता रहता है। फारक इंपूट डिवाइस का है एक जगे सिफ कान है और सीधे दिल पे से ले जाते हैं। है। यह तो थैरक इस शोटा उनके सब्सक्रण से हुए साथ है। नेक्स Lauren वनार, एक गंटे का प्रोग्राम है, जिसमें लगबग 8 गाने है, बीच में एक टी ब्रेक है, अब वो टी ब्रेक की जगे बच्चे गरी कहें, कि नहीं, आइसक्रीम, तो उसका नाम आइसक्रीम ब्रेक भी है, वो गाड़ी चल रही है, सुरेज जी के वोईस है, सुरेज जी आपने गाड़ी रोकी, आपने चाय पी लिया, अभी तो ठंड आने वाली है, तो या तो चाय की चुस्की का ब्रेक, या इसक्रीम का ब्रेक, तो वो एक ब्रेक रहेगा, उसके बद फिर चार गाने, फिर अगले वीक का इंजार, एक शो में, आठ गाने है, और आठ गानों कि यही इस पूरे प्रोग्राम की आत्मा ही यह है एक इतना बड़ा लेजंडरी आर्टेस्ट पदमिश्री जिसने असी के दशक में गाने गाये जबकि रिसोर्से कम थे बिल्कुल बहुत कम रिसोर्सेस थे और आप यह मान के चलिए सर की फिल्में हिट हो जाती है तो गाने हिट हो जाते हैं लेकिन फिल्में हिट ना और गाने हिट हो जाए तो आप इसको समझ जाना चाहिए कि उसके अंदर पावर है आज सुरेज जी इस पीडी में इस जगहों पे है आज वो प्रोग्राम एक 20 सल का बच्चा भी सुन रहा है आज मेरा बच्चा वो 14-16 सल का है ब जब तो कंटेंट आपको अच्छा नहीं मिलेगा आप पूरे रेडियो सुनिया आपको कंटेंट क्या मिलता है मैं कहां I don't want to comment बट इस पूरे प्रोग्राम की थीम ही है कि ये एक शहद है एक गुड है आपने इसे मसाला बना दिया आपने इसे ऐसी चटकारी वाली चीज बना दी तो संगीत एक आत्मा है दोस्तों संगीत एक ऐसी मेडिसिन है जो आपके हर घाव को हील कर सकती है और उसमें भी एक ऐसा डॉक्टर एक ऐसा गुड पीडी का डॉक्टर अगर आपको डोस देना तो I think वापको लेनी चाहिए तो वही थीम है कि आज की पीडी को वह दौर वापिस लेकर आए जाए कि यह संगीत की आत्मा थी और इसी को बेज बनाते हैं आगे चलना से अभी आभी आप देखी रहे है करन अर्जुन फिर बन रही है शुबाज जी ने कई कल ही कोई पिचर एनॉंस की है तो इसका रिजन क्या है उन्होंने यह ताड़ा होग कि नई जन्डेशन की क्या पसंद हो रही है ने तो कौन इतने करोड़ और उपर लगा के फिर वो फिल्में बनाएगा तो यह और वैसे भी बैया दुनिया तो गोल है जहां से शुरू होगी वापस तो आना है उसने तब ही तो कंपलीट होगा ना वो बिलकुल और सरकल हर एक के नसीब में होना चीए तब वो बीच-बीच की जो भी एक्सपिरियंसिस है उसको वो कंपेर कर पाएगा कि नहीं भे भी जो जहां पर आके मेरा जो गोल कंप्लीट हो गया है वो बेस्ट ताइम था वापस आ गया है आने दीचे जितने भी टाइम आते हैं वो आके चले जाएंगे मगर जो हमने पहले एक्सपिरियंस किये हुए वो वापस आते हैं तो उसका अनंद दोबाला हो जाता है कुमार्ट मेरा सवाल एक आपस है कि हमारे पास लिजेट भी पर शुष्री पुरेश वारता साब जेते हैं इसके बहुत जो नया इस इस पर रहमाता है वो इस तरह के लिए बहुत बहुत बढ़ी विस टेक है उन लोगों की या र नॉट बेस्ट दोस्तों अपॉचनटी ह और नहीं हर वाजे पर नॉट करती है हर दर्वाजे पर मैं प्रोडूसर हूँ मेरे जैसे हजार प्रोडूसर है उनके दर्वाजे भी नॉक हुआ था आपको डिपेंड करता है आप कितनी दूर देख सकते हैं आप उस दर्वाजे के पीछे क्या है ये पचास अमम की लकड उसके पीछे क्या है। एक हीरा हमेशा आपको खदान में ही मिलेगा। This is you, how you discover। मेरा एक सपना था। सपना ये फिर्स एपिसोड में मैंने चीज को बोला है। मैं बहुत छोटे और मध्यम वर्गे परिवार को बिलाउं करता हूं। बहुत चोटे और मध्यम वर्गे मुझे पता है 300 रुपय में घर कैसे चलता है। मैं एक शिक्षक का बेटा हूं। शिक्षा आपका बहुत बड़ा महत्र है। लेकिन ये जो वाइस था ना। हर आदमी का ड्रीम होता है। ये गाड़ी रॉल्स्रोइ लूँ, में ये लूँ। मेरे एक ड्रीम था कि जिस इंसान ने ये गाना गाया है न। जिस भगवान ने इक बार मैं उससे जरूर मिलूं। ने इक बार और भगवान ने क्या नावाजा? कि मैं उनके बिलकुल पास में हूं। दोस्तों, यह opportunity होती है, बहुत कम लोग इसको, यह ऐसा नहीं कहा रहा हूँ है, कि मैं ही समझता हूँ. But मैंने जो opportunity समझी है, वो एक बहुत बड़ी है, बहुत लोगों को समझना चाहिए. इंडेस्ट्री में काम रोक देना यह बहुत बड़ी बूलती उनकी, उन लोगों की बहुत बड़ी बूलती में नाम किसी का नहीं लेना चाहता. आज जिसने 10,000 गाने गाए है, उसके 10 गाने हिट है, और जिसने 40 गाने गाए है, उसके 20 गाने हिट है. आप रेश्व समझ सकते हैं इस इस का क्या होगा this is quality this is only the quality industry से मुझे कोई गिलाश एकवा नहीं है लेकिन ये गोला है एक जितने जिस गोले में जो आ गए बस वो ही रह जाते हैं इस गोले को भेदना बहुत मुश्किल है ये चक्रव्यू है किसका आपने ये चक्रव्यू पहले भी पढ़ा होगा लेकिन आज ये ब्रेस्ट कि हमने इस चक्रव्यू को भेदा हमें कि फिनेंशली या कुछ सुरेज जी की वॉइस करोड़ों लोगों तक पहुंच जाए मेरा इस से बड़ा कोई एम नहीं है अगर पहले एपिसोड में मेरे कहल आए फम की लिसर्श सेवन से यारे साथ करोड़ लिसर्शिप एन लोगों की तीस सिटीज में और साथ स्टेट नहीं दोस्तों तो साथ करोड़ के परिवार घर पे जाके एक अच्छा एनवार्मेंट लेख आएंगे अच्छा एनवार्मेंट जिन लोगों ने छोड़ दिया जो लोग नहीं कर पाए वो अपॉर्चुन्टी नहीं समझ पाए तच्छ वॉड, I am blessed that I got that opportunity to associate with Solish. मैं इसका एक अलग सा चोटा सा जवाब है कि एक जो लीडर होता है, समझ दीजे, बहुत बड़ा म्यूजिक डारेक्टर हूँ. अगर हमारे यहां की जो पद्दत ही है कि उस म्यूजिक डारेक्टर को बाकी के म्यूजिक डारेक्टर फॉलो करते हैं. अगर उसने आपके बारे में कुछ बोल दिया, तो जैसे स्टाइम्प लगता है ना, यह बहुत बुरी, यह बहुत बुरा एट्मोस्फियर तयार करते हैं फिर, यह नहीं होना चाहिए, अगली भी जनरेशन हमारी आ रही है, अगर आपको उसके साथ काम नहीं करना है, तो मत करिए, मगर उसके बारे में कुछ गलत मत बोलिए, यह बाकी के लोग फॉलो करते हैं उसको, जैसे एक भेड आगे चलता है, तो उसके पेचे हजारों भेड चलने शुरू हो जाते हैं, तो इस चीज का ख्याल हर म्यूजिक डिरेक्टर ने रखना चाहिए, कि भई तुम काम नहीं करना है किसी के साथ, मत करो, मगर तुम भेलाओ मत, अगर एक अच्छा कोई काम करने वाला, मैं छोड़ी है, मेरे से भी अच्छा काम करने वाले लोग हैं, उनके करियर के उपर बड़ा असर हो जाता है उसका, या आपको उसका गाना समझ में नहीं आया होगा, त अब की और बाकी कियो, बाकी की दिमाग में क्यों डालते हो, हो कितनी खराब बात है, और हमारी पूरी इंडस्ट्री में यही कुछ चलता है, इसलिए हमारी इंडस्ट्री, बहुत ज़्यादा पनपती नहीं है, आपने हिस टिर्शु से देख रहे होंगे, कोई राज नही कि उसमें से छे चलती है तो अपने क्या पालिया अगर हर इंसान का आशिरवाद मैं भी थोड़ा सा अध्यात्नीक लाइन पे जा रहा हूं अगर हर इंसान का आशिरवाद ले लो कि तो 2,600 में जाए है तब ये इंडस्त्री इंडस्त्री फ्लॉरिशिंग है ऐसा बोल सकते हैं ये इंडस्त्री शुरू से इंडस्तू was a और इंरे नहीं है तो रोल जुराइस का तो मेकानिक डारेक्ट वहां से आता है वारिंटी होती है उसने बोला कि बॉनिट खोलो बॉनिट खोलो बोला तो खुला और देखा तो एंजी नहीं उसमें तो मालिक बोलता है कि छे दिन चली कैसी बोलते है रेप्युटिशन पर चली इससे बड़ा ए पर चाहिए कि छोटी सी छोटी भी फिल्म बनी है तो उसको देखो उसको एप्रिशेट करो बड़े नहीं नहीं लेना चाहता हूं उनको खरब लगेगा ज्यादा परवा नहीं हो ज़िए मुझे एसे मगर उनको खाम का करा मैं अपने मूँ से क्यों नाम लों उनका तो उन की फिल्म में कभी-कभी इतनी भद्जी होती है तो अगर पहले दिन पूरे शोज गए अपूरे भारत देश में तो उसकी तो हीट होगे नहीं नहीं सर ये बहुत बड़ी विप्दाई मान लीजे या एक वो है कि हाल फिलाल मुझे लगता है कि मैंने सोचा था कि रिपीट होगा बट अभी इसका एसेंस ऐसा रखते हैं कि संडे को आठ से नौ आप सुने थोड़ा सा इसको ऐसा रखेंगे कि इच्छा जागरित रहें मतलब एक जिसको कितना एक डिमांड एक देखो मैं बहुत अच्छी बाह रताता हूं सर आपको आपको ये ध्यान होता है इंव अपनों का सेलेक्शन होना शुरू होता है आप साथ बजे गाड़ी में बैठते हैं और आप नौ बजे उसके हैं आप शादी में चला आते हैं ये हर्वी को क्यों यू शूड सेलिबरेट यूर हैपिनेस आप एक बार करके देखो सर आपको ये फील होगा आठ से नौ इसके लिए संगीत से बड़ी कोई मेडिसन नहीं है सर इस दुनिया में एक एक राग आज आप दीदियां बैठी है मैं उनको प्रणाम करता हूं आप दीदी ये वो खांदान है जिसने अभी भी इस परंपरा को संजोए हुए इसको समाला हुआ है आप बताएं ये कौन सा इनसान है जिस खांदान है ये पूरा खांदान कितने लोगों को कितने बालकों को कितने बच्चों को संगीत के शिक्षा देता है किसी ने इसको डिसकवर किया क्यों नहीं मिलता है ये अप्रिजेशन उसके दो रीजन है एक तो इंडस्ट्री एक जोंके की तरह से चलती च चलिए आज आप मैं आपको एक छोड़ा से एक्जाम्बल देता हूँ आज मुझे आप एक कैमरा देतीजे मैं ट्रेन में जाता हूँ वह दो एक बीडी पी रहा है उसको रिकॉर्ड करता हूँ एक विचारी लेडी बैठी हो अपनी गठ्री बाण के बैठी है तीसरा एक वि बाई इसको ड्रिप लगते वे रिकॉर्ड कर लेता हूँ एक बच्चे को रिकॉर्ड करता हूँ क्रिकेट खेल रहा है अब यह रिकॉर्ड करके मैं उसको थोड़ा स्लो मोशन डाल देता हूँ आप नाम क्या रखो इसका नाम रख देते हैं बस यूही मैं आपको काना बता दीजिए आपको बहुत च्छा लगा आपके मूपे हो भी नहीं है इंडिस्टी के पास content ही नहीं है इसी लिए जिन लोगों के पास content है जिन लोगों ने इसको धरोर बना के रखाए एठीस हमारा first बनता है देखो दोस्तों यह press conference है यह भी मेरे बहुत अच्छे म बित रहे हैं इनको कल रात को बोला उसको मैंने बोला एक तरीक को मैंने पूरे ओल इंडिया में जितना गॉड़कास फिस माइफम को दिया होगा उससे डेड़ गुना खर्चा किया होगा प्रिंट पर पच्पन लाख सिर्फ कि तुम उठो एक सुनो किसी इंसान को जो हमा नहीं करेंगे कौन करेंगा सिर्फ किसके पास है ये बेड़ा आम रेड़ी आम मैं अपना पूरा सब कुछ लुड़ा सकता हूँ आम रेड़ी तो स्पेंट अवरीटिंग नोट इवल्कुल मैं भी मान रहा हूँ मैं भी उनमें से एक ही था बट आई देड मैंना प्रयास क कैसी चीज दी आम ब्लेश्ट माय अफम ने अपॉर्चुटी संजी I think Sachin was there, Sachin ने एक मेल में वी-सी किया और मैंने इंको कन्फर्म कर दिया है, they said, इतना पैसा इसा डोपी बट जो ये शहद आपको दे रहे है ना सर, ये पर आप चखके देखिये, you'll feel your life got changed अब मेरा सबसे बड़ा प्रावलम क्या है, मैं शोबीज में हूँ, मगर शोबाज नहीं हूँ मैं, मुझे बहुत ज़्यदा उसका आउड़मबर करने आज तक नहीं आया है, अभी 70 के करीब हो रहा हूं मैं, आज तक नहीं आया है तो इसके बाद क्या करेगा, मगर इस भ जब जागरुत हुआ उनको लगा कि भई ये करना चीह, मुझे भी अच्छा लगा, तो हम लोग आगे बढ़ गया है शोबाजी इसलिह मैं नहीं करता, क्यूंकि शोबाजी भी एना, वो किसी एक लेवल तक चलती है इसको सही मानों में दुनिया के दिलों पे, दुनिया के मैप पे, ये लोग ही पहुंचा सकते हैं अब देखिए किसी एक्टर को, सादा, हाँ, भाई साब, किसी एक्टर की चीची उंगली को कुछ लग जाता है तो पेपर में आ जाता है बिलकुल सही बादा आप समझ सकते हैं आज उनका पेट ठीक नहीं है अरे, उसके पेट का और हमारा संबंद के है तो पब्लिसिटी की भी एक सीमा होती है जो क्या कहते हैं न की और आदमी को और आर्टिस्टों को आप लोग जिंदा रख सकते हैं तो आप मुझे बता है कि इतनी बड़ी रिस्पॉंसिब्लिटी आपके ओपर होती है और खाली पांच लोगों को अगर आप बढ़ाएंगे तो बाकी पचास हजार कहां जाएंगे जैसे मैंने गाने की बात की, मुझेक दरेटरिंग बात की वही यह सब हमारा मिला जुला है हम सब भाई भाई अगर है तो आपका भी फर्स बनता है अरे बड़ा मज़दार है इसी में तो है सारी यही मैकनिसम है जादी में आप जाएंगे कोई भी डेस्टिनेशन बंबे कहीं भी ले लिजे कहीं कोई भी जोड़ी सिटीज हैं एक गंटा अदा गंटा लगता है मज़ा तो जब आएगा जब बंदा कहेंगा कि दस मिट और लुक जा अब दस मिट बाद चले जलेंगे शादी एक एक क्रियेट करना आप आप देखो ये एक कोई ऐसा नहीं क्यों नंबर्स हैं ये ऐसे ऐसा शैद है जो वेरी जन्रेक और नैचरल है एक बार आप टेस्ट करेंगे ना उसके बाद अपने आप आप ये कहेंगे नहीं यार एक पैक जाचल दूसरा चल तीसरा तो आठ ग झाल